नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आए हैं अर्द्धवार्षिक परीक्षा 2021 रसायन विज्ञान कक्षा 12 के पूछे गए सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन के आंसर लेकर आए हैं दोस्तों। इस वीडियो में आपको बताएंगे सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के आंसर इस पेपर में पूछे गए सभी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इनके सभी के आंसर लेकर आए हैं दोस्तों। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। हमने आपके लिए ऑप्शनल क्वेश्चन का भी वीडियो बनाया है दोस्तों, जो पहले बनाया, यदि आपने नहीं देखा हो तो देख लीजिए। हम आप इस वीडियो में हम आपके लिए लॉन्ग आंसर लेकर आए हैं दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। क्वेश्चन था दोस्तों, प्रयोगशाला में फास्फीन गैस किस प्रकार बनाई जाती है, सचित्र वर्णन कीजिए, इसके गुणों की तुलना अमोनिया की गैस के से कीजिए दोस्तों। दूसरा इसी का अथवा है दोस्तों, अथवा फास्फीन बनाने की प्रयोगशाला विधि का वर्णन कीजिए। आपसे किसी भी, किसी भी प्रकार पूछ सकता है दोस्तों। तीन से चार टाइप के क्वेश्चन हम बना के लाए हैं दोस्तों। आपको इस टाइप का पूछ सकता है या आपको इस टाइप का पूछ सकता है दोस्तों, या आपको से पूछेगा प्रयोगशाला में फास्फीन बनाने की विधि का रासायनिक समीकरण लिख लिए। फास्फीन बनाने के बनाने वाली अशुद्धियों एवं पोटैक्स रिंग बनाने में भी रासायनिक समीकरण लिखिए दोस्तों। देख लीजिए फास्फीन बनाने की निर्माण विधि, प्रयोगशाला विधि क्या है दोस्तों। ये बहुत ही महत्वपूर्ण विधि है दोस्तों। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। देख लेते हैं प्रयोगशाला में फास्फीन पी एच थ्री किसी अक्रिय गैस जैसे कोल गैस के वातावरण में गोंद गोल पेंद के फ्लॉक्स में फास-, फास्फोरस तथा 30 से 40% सांद्र सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन के साथ गर्म करके बनाते हैं दोस्तों। कैसे बनाते हैं दोस्तों? प्रयोगशाला में phosphine P S, P H three किसी अक्रिय गैस, किसी अक्रिय गैस जैसे कोल गैस के वातावरण में गोल पेंदे के फ्लॉक्स में फास्फोरस तथा 30 से 40% सांद्र सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन के साथ गर्म करके बनाते हैं। फास्फीन गैस बुलबुलों के रूप में निकलती है दोस्तों। ये कैसे निकलती है? बुलबुलों के रूप में निकलती है और बाहर आते ही इसमें आग लग जाती है। इस कारण धुएं के भ्रमित वलय बनाते हैं दोस्तों। क्या बनाते हैं दोस्तों? धुएं के भ्रमित वलय बनाते हैं जो मेटाफॉस्फोरिक अम्ल के होते हैं। यह गैस जल में अधोमुखी विस्थापन द्वारा एकत्र की जाती है दोस्तों। फास्फीन निर्माण में प्रयुक्त कोल गैस अक्रिय वातावरण प्रदान करती है दोस्तों, जिससे बनने वाली गैस फ्लॉक्स के अंदर O2 से क्रिया ना करे दोस्तों। ये बनाने के सूत्र है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट सूत्र है दोस्तों। फास्फोरस को P four three H N O N A O H plus three H two O की क्रिया कराते हैं तो क्या बनता है? Sodium hypophosphite plus P H three. क्या बनता है दोस्तों?
Sodium hypophosphite three N H two P O two और अमोनिया बनती है दोस्तों। इसके बाद टू पी एच थ्री की फोर एच टू ओ के साथ क्रिया करवा करवाते हैं दोस्तों तो पी टू ओ फाइव और थ्री एच टू बनता है दोस्तों। फास्फीन की ज्वलनशीलता का कारण इसमें उपस्थित पी टू एच फोर की अशुद्धि होती है दोस्तों। आपसे पूछ सकता है फास्फीन में ज्वलनशील का कारण क्या है, तो इसमें ज्वलनशील का कारण है दोस्तों पी टू एच फोर की उपस्थिति। किसकी उपस्थिति के कारण यह जलता है दोस्तों फास्फीन? फास्फीन में जलनशील का कारण इसमें उपस्थित पी टू एच फोर अशुद्धियाँ होती हैं दोस्तों। यह अशुद्धियाँ होने के कारण इसमें जलन उत्पन्न होती है। थ्री पी फोर फास्फोरस को एट सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया कराते हैं एट एच टू ओ की उपस्थिति में, तो सोडियम हाइपो हाइपोफॉस्फोराइट बनता है दोस्तों। क्या बनाता है? सोडियम हाइपोफॉरेस्ट बनता है दोस्तों। और दूसरा है दोस्तों पी टू एच फोर की सेवन ओ टू के साथ क्रिया कराते हैं तो मेटाफॉस्फोरिक अम्ल बनता है दोस्तों। फोर एच पी ओ थ्री और टू एच टू ओ और फास्फोरस हाइड्रोक्साइड। इसकी बनाने का फिगर है दोस्तों, ये फिगर मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो फिगर को पूरा समझ लीजिए दोस्तों एक बार और इसको अपने माइंड में थोड़ा सा बैठा लीजिए दोस्तों, क्योंकि फिगर है, फिगर को आप एक या दो बार प्रैक्टिस के बाद ही बना सकते हैं दोस्तों। तो फिगर बनाने के लिए प्रैक्टिस बहुत ही महत्वपूर्ण होती है दोस्तों। तो इसमें फास्फोरस बनाने की प्रयोगशाला विधि है। ये एक पात्र है दोस्तों, इसमें पी एच थ्री उपस्थित होती है, यहाँ बुलबुलों के रूप में आती है दोस्तों। यहाँ से क्रिया करके P three, P H three, P two H four और एच टू ओ निकलता है दोस्तों। ये गोल पेंदी का फ्लॉक्स है दोस्तों। और ये कैसा है दोस्तों? सफ़ेद फास्फोरस है। और ये विलयन है, एन ए एच का विलयन है। ये एक बर्नर है जिससे आग जलाई जाती है दोस्तों। तो फिगर को एक बार अच्छे से देख लीजिए। कोल गैस का वातावरण है दोस्तों, यहाँ से कोल गैस का वातावरण उपस्थित कराते हैं दोस्तों। ये वायुमंडल है दोस्तों। ये फिगर दोस्तों बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट फिगर है, जिससे आप एक बार समझ लीजिए और बनाने की प्रैक्टिस करिए। बहुत सिंपल है दोस्तों। एक स्टैंड की सहायता से फ्लॉक्स को कस दिया जाता है, नीचे से बर्नर जलाया जाता है दोस्तों। आपको ध्यान रखना है, एक स्टैंड की सहायता से इसे कसा जाता है, नीचे से बर्नर जलाया जाता है। एक गोल पेंदी का फ्लॉक्स होता है दोस्तों। <clears throat> एक नली जुड़ी होती है कोल गैस के लिए, दूसरी जुड़ी होती है इसके क्रिया करने के लिए, जो एक पात्र में जाता है और उससे पी एच थ्री प्राप्त कर लेते हैं दोस्तों। शुद्धिकरण।
शुद्धिकरण की विशेषताएँ दोस्तों, इसके पूछ सकता है आपके शुद्धिकरण की। देखिए तो कास्टिक सोडा का एल्कोहलिन विलयन प्रयुक्त करने से शुद्ध फास्फीन प्राप्त होती है। कास्टिक सोडा का एल्कोहली विलयन युक्त प्रयुक्त करने से शुद्ध फास्फीन प्राप्त होती है, क्योंकि P two H four alcohol में विलय है। किसमें है दोस्तों? एल्कोहल में विलय है दोस्तों। रासायनिक गुण क्या होते हैं इसके? मोस्ट इंपॉर्टेंट है रासायनिक गुण। पहला गुण है सिल्वर नाइट्रेट विलयन से क्रिया। जब यह सिल्वर नाइट्रेट यह पहले A G A G three P काला अवच्छेद देती है, जो सिल्वर नाइट्रेट को अधिक में ए जी से अपचयित हो जाता है दोस्तों। P H three six A G N O three और थ्री एच टू से क्रिया कराते हैं तो क्या प्राप्त होता है दोस्तों? ए जी और six H N O three और H three P O three प्राप्त होता है दोस्तों। विरंजक चूर्ण से क्रिया, जब इसकी फास्फीन की विरंजक चूर्ण से क्रिया कराते हैं, C A C L two से क्रिया कराते हैं तो दोस्तों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और फास्फोरस टेट्राक्लोराइड बनता है दोस्तों। उपयोग क्या होते हैं दोस्तों? मोस्ट इम्पोर्टेंट इसके उपयोग हैं। आप यदि पेपर देने जा रहे हैं तो इन्हें एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। धातुओं में फास्फाइड बनाने के लिए, धातुओं के फास्फाइड बनाने के लिए दूसरा उपयोग है दोस्तों कैल्शियम फास्फाइड धुएँ के पर्दे बनाने के काम आता है। तीसरा है दोस्तों समुद्री यात्रा में होम्स सिग्नल के नाम से साकी संकेत करने के लिए प्रयुक्त होता है दोस्तों। समुद्र में होम्स सिग्नल के नाम से संकेत करने के लिए प्रयुक्त होती है दोस्तों। पी एच थ्री व एन एच थ्री के गुणों की तुलना, पी एच थ्री अमोनिया और एन एच थ्री के गुणों की तुलना। नंबर एक इसके गुणों की तुलना करेंगे दोस्तों। पहला दोस्तों फास्फीन व अमोनिया क्रमशः फास्फोरस व नाइट्रोजन के हाइड्रोक्साइड हैं। ये क्या है दोस्तों? फास्फीन और अमोनिया फास्फोरस व नाइट्रोजन के हाइड्रोक्साइड, इन दोनों का अणुसूत्र एक जैसा होता था, तो संरचना पिरामिड पिरामिडी होती है दोस्तों। दूसरा है दोस्तों फास्फीन गंध अप्रिय है, सड़ी मछली जैसी गंध होती है, जबकि अमोनिया एक विशेष तीव्र गंध है दोस्तों। अगला दोस्तों, अगला अंतर है दोस्तों इनमें फास्फीन हवा से हल्की भारी होती है। फास्फीन कैसी होती है दोस्तों? हवा से भारी होती है, वाष्प घनत्व होता है सत्रह, जबकि अमोनिया हवा से हल्की गैस है, इसका घनत्व होता है एट पॉइंट फाइव। फास्फीन जल में कम विलेय है, जबकि अमोनिया जल में अत्यधिक विलेय है। अगला पॉइंट है दोस्तों फास्फीन धातु लवणों के विलयन को धातु फास्फाइड के रूप में अवक्षेपित करती है, जबकि अमोनिया का विलयन धातु हाइड्रोक्साइड के रूप में अवक्षेपित करता है दोस्तों। दोनों के अंतर का पांचवा, चौथा पॉइंट, छठवां पॉइंट है दोस्तों, अमोनिया के अणु हाइड्रोजन बंध बनाते हैं जबकि फास्फीन के नहीं। अमोनिया के अणु दोस्तों हाइड्रोजन बंध बनाते हैं जबकि फास्फीन के नहीं बनाते हैं।
लैंथेनाइट संकुचन तथा इसके परिणामों की को समझाइए दोस्तों। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों क्वेश्चन आपके लिए और आपके पेपर में पूछा गया है दोस्तों। लैंथेनाइट संकुचन तथा इसके परिणामों को समझाइए। ये आपके बोर्ड एग्जाम में कई बार पूछा गया दोस्तों और आपके हाफ ईयरली में भी पूछा गया, तो एक बार देख लीजिए दोस्तों। लैंथेनाइट संकुचन होता क्या है? परमाणु संकुचन बढ़ने के साथ साथ प्रभावी नाभिकीय आवेश बढ़ने के कारण लैंथेनाइट से एल यू तक परमाणु तक आयनिक त्रिज्या घटती है दोस्तों। एल ए से एल यू तक परमाणु त्रिज्या घटती है। यह लक्षण लैंथेनाइट संकुचन कहलाता है। लैंथेनाइट संकुचन क्या कहलाता है दोस्तों? परमाणु क्रमांक बढ़ने के साथ साथ प्रभावी नाभिक आवेश बढ़ने के कारण लिथियम से एल यू तक परमाणु आयनिक त्रिज्या घटती है। यह लक्षण लैंथेनाइट संकुचन कहलाता है। यह संकुचन एफ इलेक्ट्रॉन, एफ इलेक्ट्रॉनों के दुर्बल परिरक्षण प्रभाव अवरक्षण प्रभाव के कारण होता है। यह दुर्बल परिरक्षण प्रभाव नाभिक के आकर्षण बल को संतुलित नहीं कर पाता है, जिसके परिणाम स्वरूप नाभिक आकर्षण बल अधिक हो जाता है और ये परमाणु के आकार में कमी होने लगती है दोस्तों। लैंथेनाइट संकुचन के कुछ महत्वपूर्ण परिणाम। लैंथेनाइट संकुचन के कुछ महत्वपूर्ण परिणाम क्या होते हैं जब ये संकुचन हो जाता है दोस्तों? लैंथेनाइट का पृथक्करण। चूँकि सभी लैंथेनाइट तत्वों के रासायनिक गुण में समानता होती है, इसलिए इनका पृथक्करण करना आसान नहीं होता, परंतु लैंथेनाइट संकुचन के कारण इनमें कुछ गुणों में विभिन्नता आ जाती है, जिसके कारण इन्हें आयन विनिमय रेजिन विधि द्वारा पृथक किया जा सकता है। किस विधि द्वारा इन्हें पृथक किया जाता है दोस्तों? रेजिन विधि द्वारा, विनिमय रेजिन विधि द्वारा इन्हें पृथक किया जा सकता है। आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शनल क्वेश्चन बन जाएगा दोस्तों। यहाँ से लैंथेनाइट संकुचन को पृथक करने की कौन सी विधि है दोस्तों? विनिमय रेजिन विधि है दोस्तों। सहसंयोजक लक्षणों में वृद्धि। सहसंयोजक लक्षणों में वृद्धि दोस्तों lanthanide L A plus three, L U plus three तक आकार कम होने के कारण बंध संयोजी बंध में लक्षण वृद्धि होती है, अतः L A O H three अधिक क्षारीय व एल यू ओ एच कम क्षारीय प्रदर्शित करता है दोस्तों। समान परमाणु तथा आयनिक त्रिज्या। समान परमाणु तथा आयनिक त्रिज्या लैंथेनाइट संकुचन के कारण जेड आर तथा एच एफ व एन बी तथा टी ए की त्रिज्याओं व गुणधर्म लगभग समान होते हैं, इसलिए रासायनिक गुण इनमें इन्हें जुड़वां भी कहा जाता है दोस्तों। उत्कृष्ट गैस या अक्रिय गैस क्यों होती है दोस्तों और इनके क्या इनके द्वारा बनाए गए यौगिक के सूत्र लिखिए दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपसे पूछा गया था उत्क्रिय गैस उत्कृष्ट गैसें अक्रिय गैस होती हैं और इनसे अणु क्यों बनाए जाते हैं दोस्तों? आवर्त सारणी में अक्रिय गैसों के समूह को शून्य वर्ग क्यों कहा जाता है दोस्तों? उत्कृष्ट गैसों रासायनिक रूप से निष्क्रिय क्यों है, कारण समझाइए। तीन क्वेश्चन बनेंगे आपको दो, दोस्तों। उत्कृष्ट गैस सक्रिय क्यों होती है, इनके द्वारा बनाए गए यौगिक को दो सूत्र लिखिए दोस्तों। या दूसरा क्वेश्चन बन सकता है आपको, आवर्त सारणी में अक्रिय गैसों के समूह को शून्य वर्ग क्यों कहा जाता है। या तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, उत्कृष्ट गैस रासायनिक रूप से निष्क्रिय क्यों है, इसका कारण समझाइए। इसका आंसर है दोस्तों, यह एक और क्वेश्चन बन सकता है आपसे, उत्कृष्ट गैस, उत्कृष्ट गैसों के अक्रिय होने के कारण लिखिए तथा क्विलाइट खनिज में पाई जाने वाली उत्कृष्ट गैस का उपयोग लिखिए। उत्कृष्ट गैस क्या होती है दोस्तों? उत्कृष्ट गैस या अक्रिय गैसों के सभी कक्ष पूर्णतः भरे होने के कारण ये संतृप्त होती हैं दोस्तों। क्या होती हैं दोस्तों? उत्कृष्ट गैस या अक्रिय गैस गैसों के सभी कक्ष पूर्णतः भरे होने के कारण ये संतृप्त होती हैं, इसलिए रासायनिक रूप से निष्क्रिय होती हैं। तत्वों के आयनन विभव स्थायी इलेक्ट्रॉन कक्ष होने के कारण उच्च होते हैं तथा ये रासायनिक क्रिया में भाग नहीं लेते हैं दोस्तों। इनके द्वारा बनाए गए दो यौगिक निम्नलिखित हैं दोस्तों, W H E two A A R six H two O. दो यौगिक निम्न है दोस्तों, डब्ल्यू एच ई टू और A A R six H two O. Quilite खनिज यूरेनाइट की अशुद्धियाँ रेडियो एक्टिव में हीलियम गैस पाई जाती है। इसका उपयोग गुब्बारे वायुयान के टायरों में किया जाता है दोस्तों। कारण सहित स्पष्ट कीजिए हीलियम उत्कृष्ट गैसों से सबसे ज़्यादा निष्क्रिय क्यों होती है दोस्तों। आपसे पूछा गया था 2013 में क्वेश्चन में पूछा गया था, लेकिन आपके हाफ ईयरली एग्जाम में भी पूछा गया है दोस्तों। कारण सहित स्पष्ट कीजिए कि एच ई उत्कृष्ट गैसों में सबसे ज़्यादा निष्क्रिय होती है दोस्तों। उत्कृष्ट गैसों की आयनन ऊर्जाओं का क्रम निम्नवत है दोस्तों। उत्कृष्ट गैसों की आयनन ऊर्जा का क्रम निम्नवत है दोस्तों। सबसे ज़्यादा क्रियाशील होती है हीलियम, फिर उसके बाद नियान, फिर आर्गन, फिर सी के आर, फिर एक्स फिर रेडान। इससे स्पष्ट होता है कि हीलियम का आयनन आयनन ऊर्जा उच्च होती है, अतः इससे इलेक्ट्रॉन निष्कासित करना आसान नहीं है। इसकी के आधार पर हम कह सकते हैं कि हीलियम उत्कृष्ट गैसों में सबसे ज़्यादा निष्क्रिय होती है दोस्तों। तो सबसे ज़्यादा उत्कृष्ट गैस कौन सी होती है दोस्तों? हीलियम। और सबसे ज़्यादा निष्क्रिय गैस कौन सी होती है दोस्तों? हीलियम दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फास सफ़ेद फास्फोरस तथा लाल फास्फोरस कैसे प्राप्त किया जाता है? लाल फास्फोरस तथा सफ़ेद फास्फोरस में किन गुणों में भिन्न है दोस्तों? आपसे पूछा गया था क्वेश्चन, लाल फास्फोरस सफ़ेद फास्फोरस कैसे प्राप्त किया जाता है दोस्तों? इसका उत्तर लेकर आए हैं हम। सफ़ेद फास्फोरस को निष्क्रिय वातावरण में 240 सेंटीग्रेड ताप पर गर्म करने पर वह लाल फास्फोरस में बदल जाता है दोस्तों। सफ़ेद फास्फोरस को निष्क्रिय वातावरण में निष्क्रिय वातावरण में 240 सेंटीग्रेड ताप पर गर्म करने पर वह लाल फास्फोरस में बदल जाता है। सफ़ेद फास्फोरस को पी फोर और निष्क्रिय वातावरण में 240 सेंटीग्रेड के ताप पर गर्म करते हैं तो क्या बन जाता है दोस्तों? लाल फास्फोरस बन जाता है दोस्तों, फोर पी बन जाता है और चार दशमलव टू टू किलो कैलोरी ऊष्मा उत्पन्न होती है। सफ़ेद फास्फोरस लाल फास्फोरस के गुण दोस्तों, इनके निम्नलिखित गुण हैं दोस्तों। गुण सफ़ेद गुण हैं दोस्तों सफ़ेद फास्फोरस और लाल फास्फोरस के। पहला नंबर भौतिक गुण, यह भौतिक अवस्था दोस्तों, यह नर्म ठोस मोम जैसा होता है। कैसा होता है दोस्तों सफ़ेद फास्फोरस? ये नर्म ठोस मोम जैसा होता है। और ये लाल फास्फोरस कैसा होता है? भंजक चूर्ण क्रिस्टली ठोस होता है। दूसरा है दोस्तों रंग कैसा होता है? इसका रंगहीन सफ़ेद या पीला अंधेरे में चमकता है दोस्तों। इसका रंग कैसा होता है? रंगहीन सफ़ेद या पीला अंधेरे में चमकता है, लेकिन लाल फास्फोरस लाल अंधेरे में नहीं चमकता है दोस्तों। गंध इसकी लहसुन जैसी गंध आती है सफ़ेद फास्फोरस की, और लाल फास्फोरस की गंधहीन होता है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों विषैली प्रकृति, बहुत विषैला होता है दोस्तों। सफ़ेद फास्फोरस बहुत विषैला होता है और लाल फास्फोरस विषैला नहीं होता है दोस्तों। क्रियाशीलता, क्रियाशीलता अत्यधिक क्रियाशील होता है सफ़ेद फास्फोरस, लेकिन लाल फास्फोरस कम क्रियाशील होता है। एन ए ओ एस से क्रिया क्रिया करके फास्फीन बनाता है दोस्तों। फास्फोरस की क्रिया कराते हैं तो फास्फीन बनाता है और यह क्रिया नहीं करता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, समान ताप व दाब पर ब्रोमीन एक द्रव है जबकि आयोडीन ठोस है, इसका कारण स्पष्ट कीजिए दोस्तों। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपसे पूछा गया है दोस्तों अर्धवार्षिक परीक्षा में। समान ताप एवं दाब पर ब्रोमीन एक द्रव है जबकि आयोडीन ठोस है, कारण स्पष्ट किए। आयोडीन का अणुभार तथा आकार दोनों ब्रोमीन से अधिक होते हैं। क्या होता है दोस्तों? आयोडीन का अणुभार तथा आकार दोनों ब्रोमीन से अधिक होते हैं। चूँकि आयोडीन अणु के मध्य लगने वाला आणविक आकर्षण बल ब्रोमीन की तुलना में अधिक होता है, इसलिए आयोडीन ठोस तथा ब्रोमीन द्रव होती है दोस्तों। फिर से देख लीजिए, आयोडीन का अणुभार तथा आकार दोनों ब्रोमीन से अधिक होते हैं। चूँकि आयोडीन के मध्य लगने वाला आणविक आकर्षण बल ब्रोमीन की तुलना में अधिक होता है, इसलिए आयोडीन ठोस होता है, ब्रोमीन द्रव होता है दोस्तों।
हैलोजन रंगीन क्यों होते हैं दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपसे पूछा गया, हैलोजन रंगीन क्यों होते हैं? सभी हैलोजन रंगीन होते हैं क्योंकि इनके बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रकाश अवक्षेपित करके ऊर्जा स्तर में चला जाता है। क्या होता है दोस्तों? सभी हैलोजन रंगीन होते हैं क्योंकि इनके बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉन प्रकाश अवशोषित करके उच्च ऊर्जा स्तर में चला जाता है। ऊर्जा अवशोषित क्षमता आकार बढ़ाने के साथ साथ कम होती है, इसलिए हैलोजन रंगीन होते हैं। आकार बढ़ने के साथ साथ इनका रंग गहरा होने लगता है दोस्तों। कुछ हैलोजन के रंग निम्नलिखित है दोस्तों। फास्फोरस का रंग हो, फ्लोरीन का रंग होता है हल्का पीला, क्लोरीन का रंग होता है पीला हरा, और ब्रोमीन का होता है लाल नारंगी, और आयोडीन का होता है बैंगनी। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यदि आप और चाहते हैं किसी भी सब्जेक्ट के किसी भी क्वेश्चन का आंसर पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।